हल्यो दोस्तो वेल्कम बैक टो माई यूटूब चैनल सहेली तो दोस्तो कैसे हैं आप लोग उम्मीद करती होंगी सबी लोग अच्छे होंगे मैं रशना आपका स्वागत करती हमारी यूटूब चैनल सहेली हो सबी लोग अच्छे होंगे तो दोस्तो आज हम आपको बताने चेहरे की रंगत निखारने के लिए मैथी दाने की तीन फेस पैक के बारे में तो दोस्तों ये आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा और रेट कलर का बैल आइकन का बटन देख रहा है इसको प्रेस करिए ताकि आपको ह को हमारे आने वाली नई वीडियो के नौटिफकेशन आपको मिल पाए तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन कई वारे प्रोड़क्त के बन मुताविक रजल्ट नहीं मिलता है इन प्रोड़क्स में कई बार हानीकारण केमिकल भी होते हैं जो सरीर के लिए हानी इसका रेख होते हैं ऐसी में सकिन की रंगत निकारने के लिए और किचिन में में मौझूद दाने के face pack का इस्तिमाल किया जा सकता है दोस्तो तो आज मैती को दाने Cocolat नेचरल होने के साथ साथ इसकी लगाने से इसकिन पर नुक्षान नहीं होगा किसी प्रकार का कोई नुक्षान नहीं होगा तो आए दोस्तो जानते हैं इसकिन पर मैथी के दाने का फेसपेक कैसी लगाना है और इसको बनाने की पूरी बिधी तो दोस्तो सबसे पहले मैथी और हल्दी का फेस्पेक बनाने की सामगरी लेंगे हम एक बड़ी चम्मच मैथी का दाना लेंगे दो चम्मच गुलाब जल लेंगे दोस्तो दो चुटकी हल्दी लेंगे एक चम्मच नीबू कर रस लेंगे दोस्तो अब पेस पैक लगाने की बिदी मैथी और हल्दी का फेस पैक बनाने के लिए मैथी के बीजों को आदे घंटे के लिए पाने में बिगो के रख दे अब इसके बाद इन बीजों का पेस्ट बना लीजे दोस्त अब हम इस पेश्ट में बाकी सारी सामगरी के साथ मिलाकर इसे मिसरन तयार करेंगे अब इस पेख को चहरे और गर्दन पर 15 मिट के लिए लगा के रखे फेस पेख जब आपका हलका सा गीला हो तो इसे फेश पर हलके हाथों से मसाज करें फिर इस पेख नॉर्मल पानी लगा के बॉस कर लीजे पेख सकीन को निखारने के साथ सार चहरे के दाग दब्बे को भी दूर करने में बहुत ही मदद करता है दोस्तों लेकिन फेस पेख हम बनाएंगे मैथी का फेस पेख इसमें जो सामगरी लगेगी मैथी का दाना एक चमच पानी एक से दो कप लगेगा पेख बनाने की भी दी दोस्तों इस पेख को लगाने के लिए मैथी के दाने को रात बहर पानी में बेगो कर रख दे उसके बाद सुबे इसका पेश्ट बना ले अब इस पेश्ट को सेट करने के लिए इसमें मिलाएं पानी इस पेश्ट को चेहरे और गर्दन पे 15-20 मिट लगा कर रखे पेख अटाने से पहले चेह हलकी हाथों से स्कीन मसाज करे ये पेख इसकीन निकारने के लिए साथ ही आपके बेख खिट्स की समस्याओं को भी दूर करता है तो दोस्तो अब जो हमारा तीसरा फेश्ट पेख है वो मैथी और दही का फेश्ट पेख है सामगरीस में जो लगने वाली सिर्फ दो चमच मैथी एक चमज दही एक चमज हल्दी पाउडर अब इसको फेस पैक बनाने की जुबी दी है वो इस प्रकार है दोस्तों पैक को लगाने के लिए राद बर मैती को पानी में भीगो कर रख दे सुबे से ग्राइंड करके पेश्ट बना लीजे अब इस पैस्ट को बाकी सभी सामा ग्रीव को मिला कर गाला पेश्ट यार करें अब इस पैस्ट को चहरे और गर्दन पे कम से कम 10 से 5 मिट लगा कर रखें उसके बाद नॉर्मल पानी से बास कर लीजे फेस पैक को लगाने से इसकीन की रंगत में निखा राता है और साथ में ही दाग दब्बग की समस्या है जो भूवी दूर होती है दो दोस्तों यह सभी फेस पैक आपकी स्कीन के लिए बहुत ही फाइडिमन ने लेकिन ध्यान लखें इनको लगाने से पहले पैच टेस्ट जरूर बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा है तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में दोस्तों तब तक की लिए बाई बाई